धीरू, पंकज और सोनू, ये सब भाई कह रहे हैं कि भैया हमें बहुत ही गहराई से समझाइए गुणनखंड। तो भाई साहब मैं आपको बता दूं कि आज मेरा मूड उतना अच्छा नहीं है यार, फिर भी समझ लो भाई। यहाँ पर समझो, कह रहा है गुणनखंड, और गुणनखंड को इंग्लिश में कहते हैं Factor. ये सब आप सबको पता होगा। यहाँ पर आसानी से मैंने लिख रखा है, गौर कीजिए। किसी दी गई संख्या में जिस जिस संख्या से भाग लग सके उसे गुणनखंड कहा जाता है। गाइस यहाँ पर आप सबको दिख रहा है आठ, ये हमारा आठ दिया गया संख्या है। और यहाँ पर ये जो आपके सामने दिख रहे हैं, ये यहाँ पर एक, दो, चार और आठ, अगर हम ये सबसे अगर हम ये सबसे आठ में भाग लगाते हैं तो आठ हमारा पूरा पूरा कट जाएगा। मतलब कहा जाए कि एक, दो, चार और आठ, ये सभी संख्या से आठ हमारा पूरा पूरा खत्म यानी कट जाएगा। तो भाई साहब यही जो जो संख्या से हम आठ को पूरा पूरा काट रहे हैं, तो भाई साहब यही सब संख्या हमारे आठ के क्या हो गए, गुणनखंड। तो परिभाषा में यही लिखा हुआ है कि किसी दी गई संख्या में, तो किसी दी गई संख्या भाई साहब यहाँ पर आठ मैंने लिख रखा, ठीक है। और जिस जिस संख्या से, तो यहाँ पर ये जो संख्या दिख रहे हैं ये सब संख्या से भाग लग सकता है, वो भी पूरा पूरा कट जाएगा, खत्म हो जाएगा भाग लगाएंगे तो, तो उसे गुणनखंड कहा जाता है। तो भाई साहब ये जो संख्या आपको दिख रहे हैं ये सब संख्या आठ को पूरा पूरा काट देंगे, तो यही सब संख्या हमारे क्या है, गुणनखंड। आपको आया कि नहीं आया? अगर आपको नहीं आया हो तो यहाँ पर आप गौर कीजिए। आठ के जगह पर मैंने ले रखा है अब अठारह। अब यहाँ पर आप गौर कीजिए, अब आपसे पूछा जाएगा कि अठारह का गुणनखंड निकालिए, तो अब आप क्या कीजिएगा, तो आपको क्या करना है और देखना है कि सबसे पहले एक से अगर हम अठारह में भाग लगाते हैं तो क्या ये अठारह पूरा पूरा कट जाएगा? तो जी हाँ गाइस, अगर हम एक से भाग लगाते हैं अठारह में तो ये पूरा पूरा कट जाएगा, तो अठारह का गुणनखंड हमारा एक हो गया। अगर हम दो से लगाते हैं तो दो से भी पूरा पूरा ये कट जाएगा अठारह, तो जब दो से पूरा पूरा अठारह कट जाएगा तो दो भी हमारा अठारह का क्या हो गया, गुणनखंड। अगर हम तीन से लगाएंगे तो तीन से भी पूरा पूरा कट जाएगा, और चार से लगाएंगे तो नहीं कटेगा, पाँच से लगाएंगे तो नहीं कटेगा, और इसके बाद छः से लगाएंगे ना तो ये पूरा पूरा कट जाएगा। तो जिस जिस संख्या से पूरा पूरा कट जाएगा तो वही सब संख्या ही हमारे क्या कहलाएंगे, गुणनखंड। तो यहाँ पर अठारह को ये सब संख्या आसानी से काट सकते हैं, वो भी पूरा पूरा, ठीक है। तो यही सब संख्या हमारे क्या हो गए, अठारह के गुणनखंड, ठीक है। आप कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, वो आप पर निर्भर करता है। तो मैंने एक और आसानी से ले रखा है, यहाँ पर आप सुन ही लीजिए और देख ही लीजिए।
यहाँ पर अब 20 है, अब 20 का गुणनखंड क्या क्या हो जाएगा, तो 20 को हम एक से अगर 20 में अगर हम एक से भाग लगाते हैं तो भाई साहब ये भी पूरा पूरा कट जाएगा। दो से लगाएंगे तो ये कट जाएगा, तीन से लगाएंगे तो नहीं कटेगा, आप सबको पता है। चार से लगाएंगे तो ये पूरा पूरा कट जाएगा, पाँच से लगाएंगे तो ये कट जाएगा, हाँ तो गाइस पाँच से लगाएंगे तो कट जाएगा, और छः से लगाएंगे तो नहीं कटेगा, सात से भी लगाएंगे तो नहीं कटेगा, और आठ से भी नहीं कटेगा, नौ से भी नहीं कटेगा, दस से कट जाएगा और बीस से कटेगा। तो जिस जिस संख्या से कट रहा है, मतलब यहाँ पर देख पा रहे हैं ये सब संख्या से आसानी से बीस हमारा ख़त्म हो जाएगा, यानी पूरा पूरा कट जाएगा भाग लगाएंगे तो। तो यही सब संख्या हमारे क्या हो जाएंगे, ये बीस के हो जाएंगे गुणनखंड। तो आप बीस के जगह पर कोई भी संख्या लेकर देखिए, हम उदाहरण में दे दे रहे हैं चालीस और इसके बाद हम दे दे रहे हैं साठ। ये सब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बनाकर दिखाइएगा, ये सब का गुणनखंड किस तरह से निकाल सकते हैं। तो भाई साहब मैंने जो आपको बताया अभी अभी, जो मैंने अभी अभी आपको बताया, क्या आपको क्लियर रहा? अगर आपको क्लियर रहा हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना, एंड चैनल पर पहली बार आए हो तो यार सब्सक्राइब ज़रूर करना, ठीक है। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहो यार और जुड़े रहो।